हेलो दोस्तों, क्या आप जानते हैं जब हम एक आईसीयू वार्ड में जाते हैं तो हमें अक्सर एक टीवी स्क्रीन जैसा मॉनिटर देखने को मिलता है। दरअसल ये आईसीयू का मॉनिटर होता है और एक पेशेंट के लिए ये बेहद ज़रूरी होता है। हम अक्सर मॉनिटर के लाइंस को देखते हैं, लेकिन देखकर ज़्यादा कुछ मालूम नहीं चलता है। आज हम जानेंगे मॉनिटर में ऐसे क्या-क्या पैरामीटर्स होते हैं, ठीक है। सो गाइस, ये एक मॉनिटर है, आप देख सकते हैं इसमें जो ग्रीन कलर की लाइंस है उसका मतलब है ईसीजी, जिसका फुल फॉर्म होता है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ। तो इस लाइन के द्वारा हमारे दिल की धड़कन यानी हार्ट बीट को देखा जाता है, जिसका नॉर्मल रेंज होता है 60 से 100 बीट पर मिनट, ठीक है। अगर 100 के ऊपर चला जाए तो ये दर्शाएगा कि हार्ट बीट नॉर्मल नहीं है, यानी कि टेकीकार्डिया हुआ है। सो कार्डिया का मतलब होता है हार्ट और टेकी का मतलब होता है रैपिड। सो जो नॉर्मल से ऊपर होता है उसको हम टेकीकार्डिया कहते हैं। उसके बाद अगर 60 से नीचे आ जाए तो उसको हम ब्रेडिकार्डिया कहेंगे, इसका मतलब है स्लो हार्ट रेट, ठीक है। सो इसका जो नॉर्मल रेंज है वो है 60 से 100। उसके बाद जो ब्लू कलर की लाइन है वो है SpO2 यानी कि सेचुरेशन ऑफ ऑक्सीजन, ठीक है। इसके द्वारा हमारे ब्लड में कितना ऑक्सीजन मौजूद है ये दर्शाया जाता है। सो ऑक्सीजन को मेज़र किया जाता है एक पल्स ऑक्सीमीटर नामक डिवाइस से। ये पल्स ऑक्सीमीटर बेसिकली मॉनिटर से कनेक्टेड होता है और इसमें एक रेड कलर की लाइट होती है, जैसे आप देख सकते हैं। सो ये डिवाइस क्या होता है, उंगलियों में लगाया जाता है और इस लाइट के कारण आपकी ब्लड में जितना भी ऑक्सीजन होगा वो मॉनिटर में शो करेगा। सो नॉर्मल ऑक्सीजन रेट होता है 90 से 100 तक। अगर 90 के नीचे ऑक्सीजन आएगा तो हमें पेशेंट को एक्स्ट्रा ऑक्सीजन बाहर से मास्क के द्वारा दिया जाता है, ठीक है। अब बात करेंगे जो येलो लाइन है उसके बारे में। सो ये दर्शाता है रेस्पिरेशन रेट, यानी कि एक व्यक्ति एक मिनट में कितने बार सांस लेता है और कितने बार सांस छोड़ता है, ठीक है। सो इसका नॉर्मल रेंज एडल्ट यानी बड़ों में होता है 12 से 20 ब्रीथ पर मिनट। चिल्ड्रन यानी 1 से 7 साल के बच्चों में होता है 18 से 30 ब्रीथ पर मिनट। उसके बाद न्यूबॉर्न में होता है 30 से 60 ब्रीथ पर मिनट। उसके बाद एथलीट में ज़्यादा होता है 60 से 70 ब्रीथ पर मिनट, ठीक है। सो गाइस, इस मॉनिटर में रेस्पिरेशन रेट दिया हुआ है 15, जो एडल्ट में नॉर्मल रेंज होती है, ठीक है। उसके बाद जो वाइट कलर में होती है 139 से 77, वो होता है ब्लड प्रेशर। ब्लड प्रेशर तो सभी को पता है, ब्लड के द्वारा जो हमारे आर्टरी के वालों में प्रेशर क्रिएट होता है उसी को ब्लड प्रेशर कहते हैं। इसका नॉर्मल रेंज होता है 120/80 M M H G. Pre hypertension, hypertension का मतलब है अगर नॉर्मल रेंज से ज़्यादा वैल्यू है तो उसको हम हाइपरटेंशन कहते हैं। सो प्री हाइपरटेंशन का रेंज होता है 120/129 M M H G. Stage 1 का हाइपरटेंशन होता है 130/139 एम एम एच जी और स्टेज 2 का जो हाइपरटेंशन का रेंज है वो होता है 140/90 M M H G. So guys, ये सारे पैरामीटर्स होते हैं एक मॉनिटर में जो पेशेंट को 24 आवर का ब्लड प्रेशर, Heart beat, respiration rate, oxygen देखी जाती है। और अगर कुछ भी ऊपर नीचे होता है तो जल्दी से आईसीयू वार्ड में ट्रीटमेंट किया जाता है। सो गाइस, I hope कि मैं आप लोगों को समझा पाई हूँ। अगर आपको फिर भी डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हैं। आज का वीडियो इतना तक ही। Thank you.